Friends, welcome to my channel Medihut. And आज हम बात करने वाले हैं दो ड्रॉप और दो सिरप के बारे में, क्योंकि इसके अंदर कंपोजिशन सेम ही पाया जाता है तो मैं एक ही वीडियो में कवर कर दूंगा इन चारों चीज़ों को। तो सबसे पहले अगर हम बात करें ड्रॉप्स के बारे में, तो एक वेलमिनिक की ड्रॉप आती है एंड इसकी ही सेम साल्ट में नोब्लॉक ए एफ की ड्रॉप आती है, और ऐसे ही हमारा वेलमिनिक का सिरप भी आता है और नोब्लॉक ए एफ का सिरप भी आता है। तो मैं इसी वीडियो में सब चीज़ कवर कर दूंगा कि आपको इसके यूज़ क्या है, क्या इसके डोज है एंड क्या साइड इफ़ेक्ट है, सब कुछ एक ही वीडियो में कंप्लीट कर दूंगा। अगर हम बात करें वेलमिनिक की ड्रॉप और नोब्लॉक ए एफ की ड्रॉप के बारे में, तो ये छोटे बच्चों के लिए होती है, यानी हम इसका इस्तेमाल न्यू बॉर्न बेबी से लेके अगर हमारा कोई छः मंथ या एट मंथ तक अगर कोई बच्चा है तो उसके अंदर हम दे सकते हैं। अगर हम बात करें वेलमिनिक के सिरप के बारे में और नोब्लॉक ए एफ के सिरप के बारे में, तो ये हमारा जो है हम इसको आठ महीने या दस महीने से ऊपर वाले बच्चों को हम देते हैं, जो कि हम दे सकते हैं बारह तेरह साल तक के बच्चों को आराम से दे सकते हैं। अगर हम बात करें इसके अंदर कंपोजिशन के बारे में, यानी जो हमने ये चार चीज़ देखी हैं, वेलमिनिक ड्रॉप, नोब्लॉक ए एफ की ड्रॉप या वेलमिनिक का सिरप या नोब्लॉक ए एफ का सिरप जो है हमारा, अगर हम बात करें इसके कंपोजिशन के बारे में, यानी इसके अंदर साल्ट क्या पाया जाता है, तो इसके अंदर हमारा पाया जाता है phenylephrine hydrochloride and chlorpheniramine maleate पाया जाता है। ये जो है हमारा कंटेंट के हिसाब से अलग अलग वेरी करता रहेगा, क्योंकि ड्रॉप में कुछ और कंटेंट में पाया जाता है। अगर मैं बात करूँ आपके ड्रॉप के बारे में, तो इसके अंदर जो हमारा फिनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड जो है इसके अंदर फाइव मिलीग्राम में पाया जाता है और क्लोरोफेनारमाइन जो है इसके अंदर टू मिलीग्राम में पाया जाता है। ऐसे सिरप के साथ ही चेंज हो सकता है, या तो ये टेन एम जी या पंद्रह एम जी हो सकता है हमारा फिनाइलेफ्रिन, और जो हमारा क्लोरोफेनारमाइन है ये हमारा फिफ्टीन एम जी तक भी हो सकता है, वो अलग अलग वेरी करता है। अगर हम बात करें प्रॉपरली इसका यूज़ क्या है, यानी जो हम वेलमिनिक ड्रॉप या नोब्लॉक ए एफ की ड्रॉप जो देख रहे हैं, इनका यूज़ डॉक्टर किन किन स्थिति में करता है, तो इसका ज़्यादातर इस्तेमाल जो है सर्दी जुकाम की स्थिति में किया जाता है, जैसे कि आँख से पानी आना या नाक से पानी आना या आँख के अंदर बहुत ज़्यादा लालपन हो जाना या बच्चे को बार बार छींक आ रही है, अगर बच्चे को हल्की बहुत खांसी भी है तो उसके अंदर भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी इसका जो प्रॉपर यूज़ जो हमारा, ये हम सर्दी जुकाम यानी अगर बच्चे की नाक बहुत ज़्यादा बह रही है उस स्थिति में हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, और कोई इसके इतने ज़्यादा यूज़ नहीं है। यानी इसका प्रॉपर यूज़ क्या है, अगर मौसम चेंजिंग के टाइम पे बच्चे को जुकाम हो रहा है तो जुकाम हल्की बहुत खांसी भी है तो उस स्थिति में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको इसके अंदर कंपोजिशन में बताया था कि इसके अंदर फिनाइलेफ्रिन पाया जाता है एंड क्लोरोफेनारमाइन पाया जाता है। अगर हम बात करें फिनाइलेफ्रिन के बारे में कि इसका यूज़ क्या है, तो ये क्या करता है, ब्लड वेसल्स को जाके रिलीफ दिलाता है। यानी सर्दी के टाइम पे होता क्या है, बच्चे की नाक से बहुत ज़्यादा पानी बहता है तो उसके अंदर जाके ये रिलीफ दिलाता है। और जो हमारा दूसरा साल्ट है इसके अंदर क्लोरोफेनारमाइन मेल्टेड जो है, ये एक हमारी एंटी एलर्जिक ड्रग की तरह काम करता है। ये हमारी आँख और नाक से जो पानी आता है उसको रोकने में हेल्पफुल रहता है। अगर हम बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, यानी इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, साइड इफ़ेक्ट कोई इतने ज़्यादा नहीं है। साइड इफ़ेक्ट कुछ एक आधी देखे गए हैं, जैसे कि या तो नोजिया हो सकता है या वॉमिटिंग हो सकती है या बच्चे को चक्कर आ सकते हैं, और कोई इसके ज़्यादा इतने साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर आपको वीडियो में कुछ और भी चीज़ पूछनी है तो नीचे जो आपको नंबर मेंशन है आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या नीचे कमेंट भी कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा। और वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर ले। I hope you like this video. Thank you for watching this video.